हे गाइस, कैसे हो आप सब। आज हम कुछ डेली यूज़ के लिए Advance phrases करने वाले हैं। प्लीज़ आप ना इनको यूज़ किया कीजिए अपनी लाइफ में, डेली लाइफ में आपकी ज़ुबान पे ये फ्रेज फिट हो जाएंगे, ठीक है ना। अ, हमारा फर्स्ट है हेयर रेजिंग। हेयर रेजिंग जैसे किसी नेम से क्लियर है कि हेयर रेज करना। हेयर रेज कब होते हैं? जैसे हमारी स्किन के हेयर रेज होते हैं जब हमें, अ, कुछ हमने डरावना देख लिया। हेयर रेजिंग का मतलब है बहुत डरावना, वेरी फ्राइटनिंग, ठीक है। हम्म, जैसे हम कोई डरावना एडवेंचर कर रहे हैं उसके लिए हेयर रेजिंग यूज़ करेंगे, या फिर कोई एक्टिविटी है, कोई टाइम ऐसा आता है हमारी लाइफ में, ठीक है। मीनिंग देखो हेयर रेजिंग का है वेरी फ्राइटनिंग। इसको इवेंट के लिए कोई एक्टिविटी, कोई एक्सपीरियंस हमारा हेयर रेजिंग होता है। एग्जाम्पल है we had a hair raising time hiking in the mountains. हमारा सेकंड वर्ड है हाफ हार्टेड। जैसे हार्ट होता है दिल, ठीक है, कोई भी काम हम एक तो दिल से करते हैं, एक होता है हाफ हार्टेड। जैसे कोई भी काम करना है हमें कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है उसमें, ठीक है, कोई ज़्यादा हम उत्साह के साथ नहीं कर रहे हैं, ऐसे नॉर्मली बस किसी के कहने पर अनविलिंगली कोई काम अगर हम कर रहे हैं तो उसको कहते हैं कि हाफ हार्टेड हैं हम, ठीक है, हाफ हार्टेडली इसको कर रहे हैं काम को। मीनिंग देखो इसका, विदाउट इंथुजियाज्म और एनर्जी, शोइंग लिटिल इंटरेस्ट। किसी चीज़ में कोई इंटरेस्ट ज़्यादा ना होना, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट होना, कोई ज़्यादा एनर्जी या इंथुजियाज्म ना दिखाना। थर्ड वन है हार्ट सर्चिंग। हाँ, सर्चिंग का मतलब होता है किसी चीज़ को खोजना, ठीक है, और हार्ट सर्चिंग का मतलब है किसी के दिल को खोजना, किसी के दिल में पता लगाना कि उसकी क्या फीलिंग्स हैं, क्या मोटिव्स हैं। जैसे कोई स्ट्रेंजर हमें मिल रहा है तो हम पहले उसकी हार्ट सर्चिंग करेंगे कि ये हमसे क्यों मिला, क्या मोटिव है इसका, इसकी क्या फीलिंग्स हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं हार्ट सर्चिंग करना। मीनिंग है thorough examination of your feelings and motives. किसी के मतलब कि थॉरोली एग्जामिनेशन करना किसी की फीलिंग्स एंड मोटिव्स का। Example, after much heart searching they decided to separate. उन्होंने हार्ट सर्चिंग के बाद सेपरेट होने का डिसाइड कर लिया। तो गाइज़ आज के थ्री वर्ड्स आपको कैसे लगे, आप इन्हें डेली लाइफ में अपनी में यूज़ कीजिए, तभी आपकी ज़ुबान पे फिट हो जाएंगे, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो, और आपका जो कमेंट्स होते हैं ना, जो वो मुझे मोटिवेशन देते हैं, तो आपको ऐसी मतलब कि Advance phrases words आपके लिए मैं और लेके आऊँगी। Thank you so much, have a nice day.